हेलो दोस्तों, मैं हूं निर्मला और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मौसम बदल रहा है और इस बदलते मौसम में सर्दी जुकाम होना आम बात है, लेकिन साथ में नवरात्रि भी चल रहे हैं जिसमें हर कोई व्रत तो रखता ही है, इसलिए व्रत में सेहत का खास ख्याल रखना भी बहुत ज़रूरी है। इसलिए आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ व्रत में खाया जाने वाला ऐसा नाश्ता जो आपको पेट की परेशानी और सर्दी जुकाम से बचाए रखेगा। तो चलिए दोस्तों, ये बहुत ही चटपटा टेस्टी नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। हैल्दी और टेस्टी साबूदाना खिचड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप साबूदाना लिया है। मैंने यहाँ पर मीडियम साइज का साबूदाना लिया है और साबूदाना को भिगोया नहीं है। इस खिचड़ी को बनाने के लिए हमें साबूदाना को भिगोना नहीं है, बस एक बार साबूदाना को हम अच्छे से धो लेते हैं। धोने के बाद साबूदाना को मैंने इस छलनी में निकाल दिया है ताकि एक्स्ट्रा पानी इसमें से निकल जाए। तो यदि आपने साबूदाना भिगोया नहीं है तो आप फटाफट ये रेसिपी बना सकते हैं। तो अब हम ले लेते हैं एक कढ़ाई और कढ़ाई के अंदर एक से दो चम्मच तेल या घी ले लेंगे। तो यदि व्रत में आप तेल खाते हैं तो तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही घी गर्म हो जाए इसके अंदर ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा का फ्लेवर इस खिचड़ी के अंदर बहुत ही अच्छा आता है, लेकिन यदि आप जीरा नहीं खाते हैं व्रत में तो स्किप कर सकते हैं। अपने तीखेपन के हिसाब से इसमें एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर लेंगे और साथ ही ऐड करेंगे इसमें दो मीडियम साइज के मीडियम पीसेस में कटे हुए आलू। आलू को अब घी के अंदर हम कुछ देर के लिए रोस्ट करेंगे तो इससे इनका फ्लेवर भी बढ़ जाता है और आलू पकने में ज़्यादा समय भी नहीं लेते हैं। आलू को हमें छोटे टुकड़ों में काट कर नहीं लेना है, क्योंकि यदि टुकड़े ज़्यादा छोटे हुए तो खिचड़ी है उसमें आलू दिखाई नहीं देंगे, वो बहुत ही जल्दी से घुल जाएंगे। इसलिए मीडियम पीसेस में काटेंगे तो उनका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और वो विजिबल होंगे खिचड़ी में, जो देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। अब यहाँ पर आलू को हमने एक से दो मिनट के लिए घी के अंदर फ्राई कर लिया है और अब जो साबूदाना हमने धोकर रखे हैं उन्हें भी इसके अंदर ऐड कर लेंगे और साबूदाना को भी आलू के साथ ही एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेते हैं। तो इससे साबूदाना जल्दी पकेगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो इसे दोबारा से एक मिनट के लिए रोस्ट कर लेते हैं घी के अंदर। इस तरह से खिचड़ी बनाने का एक फ़ायदा ये भी है कि आप थोड़े से साबूदाना में काफ़ी मात्रा में खिचड़ी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साबूदाना थोड़ा रोस्ट हो गया है, घी इसने अच्छे से अब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे और ये खिचड़ी क्योंकि चार पाँच मिनट के लिए पकने वाली है, जब तक कि साबूदाना अच्छे से ट्रांसपेरेंट ना हो जाए, इसलिए पानी इस स्टेज पर आपको ज़्यादा ही ऐड करना है।
तो यहाँ पर देखिए मैंने काफ़ी सारा पानी ऐड कर दिया है, लेकिन धीरे धीरे ये पानी कहाँ गायब हो जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा। अब स्वाद के अनुसार हम नमक ऐड कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर व्रत में खाया जाने वाला सेंधा नमक ऐड किया है और मिक्स कर लिया है नमक को अच्छे से। अब इसे हम कवर कर देते हैं और धीरे धीरे साबूदाना को पकने देते हैं। तब तक हम क्या करते हैं, एक पैन के अंदर आधा कप मूंगफली को रोस्ट करके लेंगे। तो आप चाहें तो थोड़ा सा घी लेकर उसमें फ्राई कर सकते हैं मूंगफली को, या लो टू मीडियम फ्लेम पर इस तरह से रोस्ट कर लें। तो मूंगफली का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है, ये फ़ायदेमंद भी बहुत होती है। तो मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो चुकी है, ये जब ठंडी हो जाएगी तब हम इसका छिलका हटा लेंगे। और इधर देखिए जो खिचड़ी है वो धीरे धीरे घुलने लगी है, अभी हमें इसे और पकाना है। अब दोबारा हम इसे दो से तीन मिनट के लिए कवर करके छोड़ देते हैं और थोड़ी देर बाद दोबारा चेक करेंगे तो देखिए और भी अच्छे से ये घुलने लगी है। और अभी दो मिनट हम इसे और पकाएंगे। तो इससे पहले इस खिचड़ी को चटपटा बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के मीडियम पीसेस में कटे हुए टमाटर। तो इसे दोबारा कवर कर देते हैं। टमाटर डालने से एक तो खिचड़ी देखने में बहुत सुंदर लगती है और काफ़ी ज़्यादा चटपटी हो जाती है, लेकिन यदि व्रत में आप टमाटर नहीं खाते हैं तो लास्ट में नींबू का जूस ऐड कर सकते हैं। अब खिचड़ी बनकर तैयार है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इसमें जो साबूदाना है, आलू है, काफ़ी अच्छे से पक चुका है। बहुत ही ट्रांसपेरेंट हो गई है सारी खिचड़ी। और इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाएं, यानी इसे गाढ़ा ना करें, नहीं तो धीरे धीरे ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो लास्ट में हम डाल देंगे रोस्ट की हुई मूंगफली। तो मूंगफली का लास्ट में डालने से क्रंच बरकरार रहेगा, जो बहुत ही अच्छा टेस्ट लाएगा। और खूब सारी बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती ऐड करें और बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। तो देखिए दोस्तों, कितनी कलरफुल, कितनी लाजवाब खिचड़ी बनकर तैयार हुई है। तो चलिए इस मज़ेदार खिचड़ी को अब हम सर्व कर लेते हैं। आप इसे गर्मा गर्म ही सर्व करें, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। और यकीन मानिए ये खिचड़ी आप एक बार खा लेंगे तो पूरे नवरात्रे हर रोज़ ये खिचड़ी ज़रूर बनाना चाहेंगे। तो दोस्तों आप भी जल्दी से किचन में जाएं और ये लाजवाब खिचड़ी ज़रूर बनाएं। और कैसे बनी आपकी खिचड़ी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि आज का ये वीडियो आया है आपको पसंद तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।